नमस्कार दोस्तों, आजकल मैं जो यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा यूट्यूब पर video देख रहा हूँ कि दोस्तों टिटहरी पक्षी आपको लाखपति बना सकता है, करोड़पति बना सकता है और आप जो है करोड़पति बन सकते हैं। आपको टिटहरी पक्षी जो है करोड़ करोड़पति लखपति बना सकता है और जो है आप आप जो है बहुत तरक्की कर सकते हैं, ये है फलाना ढिकना जो भी है। तो दोस्तों मैं ज़ाहिर सी बात है यार यार आप लोग इस बात को मान कैसे लेते हैं यार? दोस्तों टिटहरी जो है पारस पत्थर से अपना अंडा नहीं तोड़ती है, टिटहरी अपने चोंच से अंडा तोड़ती है भैया। सोचो यार, और ये कुदरत का नियम है, ठीक है। अब दोस्तों उसने एक नियम बना रखा है, ठीक है। और दोस्तों और यही प्राकृतिक का नियम है यार, टिटहरी हमेशा चोंच से ही अंडे फोड़ती है, ठीक है, और वो हमेशा चोंच का ही प्रयोग करके अंडा फोड़ती है भैया, ये बात आप जान लो। और दोस्तों हमारे कुछ भाई कहते हैं कि टिटहरी पारस पत्थर लेकर आती है। भैया देखो, पारस पत्थर की बात जो है आपको मैं क्या बताऊं, पारस पत्थर होता है कि नहीं होता है इसके विषय में मैं आपको अन्य video में जानकारी दूंगा। और पारस पत्थर बिल्कुल होता है, मैं मना नहीं कर रहा, पर दोस्तों कहाँ पाया जाता है और था किसके पास, महाभारत काल में था या फिर पृथ्वीराज चौहान के समय था या फिर आला उदल के समय, ये जो हमारे जो महान योद्धा थे इनके पास था या अन्य किसी के पास, ये सभी जानकारियाँ मैं आपको दूंगा दोस्तों, आप समझ चुके होंगे मेरे हिंट से। तो दोस्तों टिटहरी पक्षी कोई पारस पत्थर नहीं लेकर के आती है, ठीक है। दोस्तों जो है टिटहरी पक्षी बहुत ही सुंदर पक्षी होता है, ठीक है, इसकी कई प्रजातियां हैं और मैंने इसमें जो है छः सात पक्षियों की जो इमेज लगा रखी है अपने video में, आप देख लेना। और कुछ छोटे भी होते हैं, कुछ बड़े भी होते हैं, ठीक है दोस्तों, आप अपने हिसाब से देख लेना। और दोस्तों हाँ, टिटहरी पक्षी बहुत ही खूबसूरत पक्षी है, बहुत ही प्यारा पक्षी होता है यार। अगर आपको पालना है तो इसे पाल भी सकती हो, अच्छा ही रहता है, इसे शुभ भी शुभ माना जाता है। और जहाँ तक रही बात टिटहरी पक्षी की कि ये लखपति बना सकता है, अरे यार भैया मेहनत करो, अगर आप स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई करिए अच्छे से दिल लगा करके, लखपति करोड़पति बनिए। और अगर अन्य कोई काम करते हैं, अन्य कोई बिजनेस करते हैं, किसी भी फील्ड में हैं आप, ईमानदारी से और जो है मन में दृढ़ संकल्प ठान करके आगे बढ़िए कि मुझे लखपति करोड़पति बनना है, तो आप ज़रूर बनेंगे दोस्तों, मेरा यकीन मानिए। उस समय दुनिया की सारी की सारी ऐशो आराम आपके कदमों में होगा। और दोस्तों आपको मैं कैसे समझाऊं, मैंने आपको पहले भी video बना रखी है टिटहरी पक्षी के बारे में।
ठीक है, और आपको मैंने जो है पूरा का पूरा लाइव प्रूफ भी दिखाया है। यानी कि दोस्तों मैंने आपको पूरा का पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाया है और मैंने खुद आजमाया है यहाँ तक कि, और मैंने जो है दोस्तों आप यकीन नहीं मानोगे, दो महीना पहले ही मैंने जो है अगस्त से ही दोस्तों मैंने जो है टिटहरी पक्षी घोंसले में लोहे के कुछ टुकड़े टुकड़े डाल करके आ गया था, कीले वगैरह डाल के आ गया था और लोहे के और अन्य टुकड़े भी आ गया था। ठीक है, सरिया के भी कुछ मैंने टुकड़े उसी में डाल दिए थे, पर दोस्तों मुझे रिजल्ट कुछ नहीं मिला। और दोस्तों यहाँ तक कि मेरे कई फ्रेंडों ने भी इसे इस्तेमाल करके देखा, उन्होंने भी जो है जांच पड़ताल करी, उनको भी कुछ नहीं मिला। ठीक है दोस्तों, तो आपसे उम्मीद यही है कि आप जो है इन चक्करों में ना पड़ें। और दूसरी बात ये कि यार भैया यार टिटहरी पक्षी जो है हजारों लाखों की तादाद में है भैया। जाहिर सी बात, जब जिस समय वो अंडा तोड़ती होंगी तो क्या सभी पारस पत्थर लेकर के आती हैं? सोचो भैया सोचो, क्या सभी सभी टिटहरी पक्षी पारस पत्थर लेकर के आते हैं अंडा तोड़ने के लिए? अब कुछ लोग कहते हैं कठोर होता है अंडा तभी उसको तोड़ती है, तो भैया यार मोर का भी अंडा कितना कठोर होता है, अन्य कई पक्षी हैं उनके अंडे कितने कठोर होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वो भी किससे तोड़ते हैं? पत्थर से तोड़ते हैं क्या? नहीं, चोंच से तोड़ते हैं। यही प्रकृति का नियम है, कोई भी प्रकृति के विपरीत नहीं जा सकता। और जो जो दोस्तों जो जाने की भी कोशिश करता है ना, उसका परिणाम बुरा ही होता है। ठीक है दोस्तों, और कई बार दोस्तों आपने देखा भी होगा video, अन्य video भी देखी होंगी, पक्षी जो है ना अपनी गर्मी से अंडे को गर्म करती है। एक समय आता है जब वो अपने चोंच का प्रयोग करके अंडे को तोड़ती है। ठीक है दोस्तों, अब उनको मालूम चल जाता है कि बच्चा कब पड़ा है और कब पड़ गया है और कब पड़ेगा कब नहीं पड़ेगा, सब टिटहरी पक्षी को मालूम रहता है, क्योंकि भैया उसने अंडे दिए हैं और वो उसी के ही बच्चे हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ सकते हो कि जो है पारस पत्थर जो है टिटहरी पक्षी नहीं लेकर के आती। और जिन भाइयों को अगर लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, फलाना ढिकना है, तो दोस्तों आप जो है आजमाइए, जांच पड़ताल करिए, आप जांचिए, जांच पड़ताल करिए और जा कर के वहाँ अगर हो सके तो सीसीटीवी कैमरा भी लगाइए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मुझे तो भैया मिला नहीं दोस्तों। और यार जाहिर सी बात है, अगर आपको पारस पत्थर मिल जाता है तो भैया मैं खुशी होऊंगा, चलो भैया यार किसी का तो किस्मत खुल गया। ठीक है दोस्तों, तो यार आप समझो इस बात को, ठीक है, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। और टिटहरी पक्षी जो है दोस्तों वास्तव में बहुत खूबसूरत पक्षी होता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि वो जो है पारस पत्थर लेकर के आता है। ठीक है दोस्तों, हाँ मैं मानता हूँ अन्य कई जो है बातें जुड़ी हैं और वो बातें बिल्कुल सही भी हैं, क्योंकि देखो दोस्तों जहाँ तक जो बातें सही हैं वहीं तक माननी चाहिए, ठीक है दोस्तों, और बाकी तो माननी ही नहीं चाहिए, मेरा ये मानना है, ठीक है। और दोस्तों जो टिटहरी पक्षी के अंडे होते हैं, उनके अंडों को देख करके जो है हमारे किसान लोग, अन्य बुजुर्ग लोग जो है बारिश का अनुमान लगा लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी महीने में ही अंडे देती हैं और इसी समय बारिश होती तो पता चल जाता है कि हाँ यार, जिस समय जो है हमें एक संकेत मिल जाता है कि हाँ यार इस समय बारिश होगी। और दोस्तों एक तरह से जो टिटहरी की जो अंडे देने की प्रक्रिया इस समय चिन्हित करती है, इस समय इस समय को चिन्हित करती है, यानी कि इस समय को जो है वो संकेतित करती है कि बारिश जो है इसी के अनुकूल ही होगी, समझे दोस्तों, ठीक है। और जो मैं आपको जो ये जानकारी दे रहा हूँ, ये मैंने बड़े ही जांच पड़ताल करने के बाद ही आपको दे रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। और मेरा कोई काम नहीं है कि मुझे जो है ना दोस्तों जो है झूठ फैलाऊं, नहीं, मेरा काम नहीं है। आपसे मैं फिर कहता हूँ, अगर आपको जो है मेरी बातों पर अगर यकीन नहीं है, आप खुद आजमाइए, आप खुद जाइए, खुद खुद जाकर जांच पड़ताल कीजिए। और टिटहरी जो अंडे देती है अगस्त और मार्च के बीच में भी देती है, अगस्त और मार्च के बीच में टिटहरी पक्षी अंडे देती है, और कई बार जो है आगे पीछे भी हो जाता है। अब दोस्तों ऐसी बातें हैं। और दोस्तों जहाँ तक रही बात, मैंने आपको समझाया और आपको समझना या ना समझना आप पर है, मेरा काम था आपको समझाना, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यार मैं नहीं चाहूँगा कि दो मेरे जो भाई लोग हैं, जो अपने भाई बंधु हैं, कोई भी हो यार, ठीक है, वो जो है इस तरह से परेशान हो, ठीक है। और दोस्तों जो है मैं तो चाहूँगा यार आपका भला, मैं तो ये सोचता हूँ यार संसार में सबका भला हो, बाद में मेरा भला हो, हमारे तो भाई यही थ्योरी है, ठीक है। तो दोस्तों आपसे उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझेंगे और दोस्तों जो है मेरे द्वारा दी गई जानकारी का लाभ उठाएंगे और जांच पड़ताल करेंगे कि क्या है सच्चाई। और दोस्तों मैंने इसमें जो है आपको छः सात प्रकार के जो टिटहरी पक्षी हैं प्रजाति के, उनका मैंने इसमें जो है अपनी video में इमेज लगा रखी है, आप देख लेना कैसे दिखते हैं, कलर क्या है। और इसमें मैंने दो ही प्रकार के अंडों की जो इमेज भी लगा रखी है वो भी देख लेना। और बाकी अन्य जानकारियाँ मैं आपको बताता रहूँगा, समय समय पर नई नई जानकारियाँ देता रहूँगा। कोई भी विषय हो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपको पूरी जानकारी मिलेगी नॉर्मल video के द्वारा। कैसे कैसा भी विषय हो आपको सभी जानकारियाँ दूंगा, ठीक है दोस्तों।
और दोस्तों जो है, अगर मेरी अगर जानकारी आपको पसंद आती है तो मेरा जो चैनल जो है सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ठीक है। और आपको video पसंद आती है तो लाइक करें, नहीं पसंद आती है तो डिसलाइक करें, ये आपका हक है दोस्तों, ठीक है। और मुझे दोस्तों आपको समझाना था तो मैंने समझा दिया, ठीक है भाइयों। और दोस्तों आप जो है टिटहरी पक्षी को जो है आप पाल भी तो सकते हो, बहुत अच्छा पक्षी होता है, बहुत मुझे भी बहुत पसंद है पक्षी। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ अगर मेरी video पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करना। तो दोस्तों राम राम।